नमस्कार मैं विशाल सिंग और आप देख रहे हैं आई इंडिया करीब 16 साल पहले हिटा में फरनीचर कारीगर राजराम को मुटभेड में मार गिराने का मामला फर्जी पाया गया है बुधवार को पोरे मामले की सुनवाई करते हुए CBI कोट ने 5 पुलिस कर्मियों को उम्रकैद की सजा सुनाई है जबकि चार पुलिस कर्मियों को 5-5 साल की सजा मिली है बेगुणा के खून में सने सभी पुलिस कर्मियों पर अर्थ दंड भी लगाया गया है उम्रकैत की सजा पाए पुलिस कर्मियों पर 33,000 और सुबूत मिटाने के मामले में 11,000 रुपे का अर्थ दंड लगाया गया है जबकि चार पुलिस कर्मियों को हत्या के आरोप से कोट ने बरी कर दिया है लेकिन साक्ष मिटाने और जूटी सूचना देने के मामले में उन्हें 5-5 साल की सजा सुनाते हुए 11-11,000 रुपे का अर्थ दंड लगाया गया है CBI की जाच में दोशी पाए गए पुलिस को लेकर पूरा मामला क्या है आईए आपको पूरे घटना क्रम पर नज़र डालते हुए जिश्तार से बताते हैं दरिसल CBI के विशेस लोक अवियोजन अनुराग मोदी ने कोट को बताया कि हाई कोट में दर्ज परिवाद में राजा राम की पतनी संतोष कुमारी ने बताया था कि उनके पती को थाना सिड़पुरा जिला एटा के पुलिस करमियों ने 18 अगश्ट 2006 को दोपहर 3 बजे उठा लिया था पती को पुलिस से छोड़ाने का प्रयास किया लेकिन पुलिस करमियों ने कहा कि अगले दिन छोड़ देंगे 28 अगश्ट 2006 को थाना सिड़पुरा की पुलिस ने एक लुटेरे की मुट भेड में मौत बताई शोग को अग्यात में जला देने के बाद बताया कि वह राजाराम था संतोष ने बताया कि वह पहले केश जर्ज कराने के लिए थाने गए तो पुलिस ने भगा दिया जिला अदालत में प्राकना पत्र दिया तो अर्जी खारिज हो गई फिर वे हाई कोड गए हाई कोड की लखनव पीट ने सीबियाई जाँच के आदेश दिये 2007 में जाँच शुरू कर सीबियाई ने 2009 में सिड़ पुरा के ततकालीन ठाना प्रभारी समें 10 पुलिस कर्मियों के खिलाप आरोप पत्र दाखिल किया था सुनवाई के दौरान आरोपी दरोगा अंजट सिंग की मृत्य हो चुकी है आरोप पत्र दाखिल होने के बाद 13 साल चली सुनवाई में 202 लोगों की गवाही के बाद साबित हुआ कि सिपाही राजिंद्र ने राजा राम से अपने घर की रसोई में काम कराया था मज़ूरी के पैसे ना देने पर राजा राम सिपाही से अड़ गया था इसी पर सिपाही ने साज़िश रचली राजा राम पर भी एक के जर्ज ना होने के बाद भी सिड़पुरा थाने की पुलिस ने उसे लुटेरा बता दिया था सीबियाई कोर्ट की ओर से दोशी पाए ठहराए गए पुलिस कर्मी उत्तरप्रदेश के अलग-अलग जिलों के रहने वाले हैं आईए आपको बताते हैं कौन पुलिस कर्मी कहां का रहने वाला है पवन सिंग ततकाली थाना ध्यक्ष थाना सिड़पुरा जनपद एटा इस्थाई पता ग्राम बदेहरी थाना छपार जनपध मुझवफर नगर शृपाल ठेनवात ततकालीन ओपनिरिक्षक थाना सिडपुरा जनपद एता इस्थाई निवासी ग्राम बदेहरी थाना छपार जन्पत मुजफर नकर्थ बल्देव प्रिसाद आरक्षी सिडपुरा थाना निवासी कस्बाव थाना हरपालपुर हरदोई अबुधेश रावत ततकालीन आरक्षी सिडपुरा निवासी ग्राम नगला तेजा पोस्ट रिधारी कट्रा थाना रुवेन आगरा चुनावी सफर में हिचकोले खा रही निकाई की नईया वोटर बनेंगे आखिर किसके ख्यवईया बच चुका है चुनाव का विकुल तै हो चुकी है उम्मीदवारू की दावेदारी लाखों की आवान चुनेगी शहर की समका किसके सिर सजेगा जीत कताज खूब हो रहे है चुनावी वादे नेता जी जा रहे है वोट्रों के दौरे छे निगरपालिका पांच निगरपंचायतों का होगा फैसला चेयर मैंन पार्टनों की तैहों की तक्दियो निकाई चुनाओं का महा कवरज लेकर आ रहा है आई इंडिया निकाई की नईया में देखे वोट्रों की पसर सहर की सरकार में जानेंगे निकाईों का हाल वोट्रों से लेकर निकाईों तक होगा सबसे सठीक बिश्लिक्शन तो हर रोज देखते रहे सबसे भरोसे मन न्यूज चैनल आई इंडिया खबर आपकी नजर हमारी देखते रहे आई इंडिया